Hello students, welcome to MOS classes. आज हम seventh class English NCERT की बुक An Alien Hand के chapter number eight the bear story को रीड करेंगे। बियर यानी कि भालू, तो ये एक भालू की कहानी है। तो स्टोरी को रीड करने से पहले यहाँ पर हमें ये तीन पॉइंट्स दिए गए हैं। पहले पॉइंट में हमें ये बताया गया है स्टूडेंट्स कि एक लेडी है जो एक बहुत बड़े घर में रहती थी और उसके पास एक पालतू भालू था। और सेकंड पॉइंट में हमें ये बताया गया है स्टूडेंट्स कि वो जो भालू था वो एक फ्रेंडली भालू था, यानी कि मिलनसार भालू था। और उस भालू को सब्जियां खाना, सेब खाना और शहद खाना अच्छा लगता था। और थर्ड पॉइंट में हमें ये बताया गया है कि वह भालू दिन भर आज़ादी से घूमता रहता था, लेकिन रात में उसे चैन में बांध दिया जाता था, जंजीर से बांध दिया जाता था। तो आइए अब हम इस स्टोरी को रीड करते हैं। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है स्टूडेंट्स कि एक समय की बात है कि एक लेडी थी, एक महिला थी जो कि जंगल के किनारे पर, जंगल के बॉर्डर पर एक बहुत बड़ी कोठी में, एक बहुत बड़े घर में रहा करती थी। और उस महिला के पास एक पालतू भालू था और वह महिला अपने उस पालतू भालू से बहुत प्यार करती थी। और उस महिला को वो पालतू भालू जंगल में मिला था। और जब वह भालू उस महिला को मिला था तो वो बहुत ही बुरी हालत में था, भूखा था, बहुत ही छोटा था, हेल्पलेस था यानी असहाय था, खुद अपने लिए कुछ नहीं कर सकता था। और उस महिला ने, उस लेडी ने और उसके बूढ़े कुक ने उस भालू को बोतल से दूध पिलाया था। यानी कि वो इतना छोटा था कि वह महिला और उसका जो बूढ़ा कुक था, बूढ़ा रसोइया था, वो उस भालू को जब लेकर आए तो वो बोतल से उसे दूध पिलाया करते थे। लेकिन ये बहुत ही पुराने समय की बात थी, लेकिन अब तो वो भालू बहुत बड़ा हो गया था। और वो भालू इतना बड़ा हो गया था कि वो किसी गाय को मारकर उसे अपने पंजों से उठा भी सकता था, लेकिन वो ऐसा नहीं करता था क्योंकि वो सबसे प्रेम करने वाला भालू था, बहुत अच्छा भालू था, इसलिए ऐसा करने का वो सपने में भी सोच नहीं सकता था। और वो किसी इंसान को या किसी जानवर को मारने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। और यहाँ पर हमें ये बताया गया है स्टूडेंट्स कि उस भालू के लिए घर बनाया गया था और वह भालू अपने कैनल यानी अपने घर के बाहर की तरफ बैठा रहता था और अपनी छोटी और तेज आंखों से सामने खेतों में चरने वाले जानवरों को प्यार से देखा करता था।
और यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि जब भी वह भालू अपनी मालकिन के साथ स्टेबल में जाता था, स्टेबल यानी कि अस्तबल, वो जगह जहाँ पर घोड़ों को रखा जाता है, जहाँ घोड़े खाते पीते हैं, तो जब भी वह भालू अपनी मालकिन के साथ अस्तबल के अंदर जाता था तो वहाँ पर तीन पहाड़ी भालू, तीन पहाड़ी घोड़े थे और वो घोड़े भालू के वहाँ पर आने का बुरा नहीं मानते थे। और यहाँ पर हमें यह भी बताया गया है कि वो तीनों घोड़े भालू को अच्छी तरह से पहचानते थे, इसीलिए जब वो भालू अपनी मालकिन के साथ उनके अस्तबल में जाता था तो घोड़े बुरा नहीं मानते थे और जब बच्चे थे, बच्चे उसकी पीठ पर चढ़ जाते थे, उसके साथ खेलते थे और कई बार तो बच्चे उसकी टांगों के बीच में सोए हुए भी पाए गए थे, यानी बच्चे उसके साथ सो भी जाते थे। वो इतना अच्छा भालू था, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता था। और यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि वहाँ पर तीन कुत्ते भी रहते थे जो उस भालू के साथ हर तरह का खेल खेलते थे। वे कुत्ते उसके कानों को खींचते थे, उसकी छोटी सी पूंछ को खींचते थे, लेकिन वह भालू कभी भी बुरा नहीं मानता था। और यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि उस भालू ने कभी भी मांस नहीं खाया था, वह तो वही खाना खाता था जो कि कुत्ते खाया करते थे और कई बार तो वह उन कुत्तों के साथ एक ही प्लेट में ब्रेड खाया करता था, दलिया खाता था, आलू खाता था, बंद गोभी खाता था और शलगम खाता था। उसे बहुत भूख लगती थी तो उसका जो दोस्त था यानी कि वह कुक, वो इस बात का ध्यान रखता था कि उस भालू को भर पेट खाना मिले। यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि भालू शाकाहारी होना पसंद करते हैं और उन्हें फल खाना सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। और उसके बाद हमें ये बताया गया है कि ऑटम सीज़न में यानी कि पतझड़ के मौसम में भालू सेब के पेड़ों की तरफ देखा करता था और उस पर जो पके हुए सेब होते थे उन्हें वह ललचाई हुई आंखों से देखा करता था। और जब वह भालू छोटा था तो वह अपने आप को रोक नहीं पाता था और सेब के पेड़ पर चढ़ जाता था और बहुत सारे सेब खा जाया करता था। और यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि जो भालू होते हैं वो दिखने में अनाड़ी रखते हैं, सुस्त रखते हैं, लेकिन अगर सेब के पेड़ पर चढ़ने की बात हो तो भालू किसी भी स्कूली बच्चे को पीछे छोड़ सकते हैं, यानी कि सेब के पेड़ पर भालू बहुत तेज़ी से चढ़ सकते हैं।
लेकिन भालू ने बहुत ही जल्दी यह समझ लिया कि सेब के पेड़ पर चढ़ना नियम के विरुद्ध था, इसलिए उसने सेब के पेड़ पर चढ़ना छोड़ दिया और अब वो इस बात पर ध्यान लगाता था कि कब पेड़ से कोई पका हुआ सेब गिरे और वह उसे खा जाता था। और एक बार ऐसा ही कुछ तब हुआ जब उसने एक मधुमक्खी के छत्ते पर अटैक कर दिया, जिसकी वजह से मधुमक्खियों ने उस भालू की नाक को काट लिया था। यानी कि भालू ने एक बार मधुमक्खियों के छत्तों के साथ कुछ छेड़छाड़ करी और मधुमक्खियों ने उसकी नाक पर हमला किया और उसे काट लिया। और इसकी सजा के तौर पर उस भालू को दो दिनों तक उसकी जो नाक से खून बह रहा था, उसी के साथ दो दिनों तक उसको सजा के तौर पर जंजीर से बाँध कर रखा गया। और उसके बाद भालू ने कभी भी मधुमक्खियों के छत्ते के साथ छेड़छाड़ नहीं की। इसके बाद उसे नॉर्मली तो जंजीर से नहीं बांधा जाता था, सिर्फ़ रात के समय उसे जंजीर से बांधा जाता था, क्योंकि कुत्तों की तरह ही भालुओं का भी ये नेचर होता है कि अगर उन्हें लगातार जंजीर से बाँध के रखा जाए तो वे चिढ़ जाते हैं, यानी उन्हें ये पसंद नहीं आता कि उन्हें लगातार जंजीर से बाँध के रखा जाए। तो भालू को भी सिर्फ़ रात के समय ही जंजीर से बाँध कर रखा जाता था, दिन में उसे खुला छोड़ दिया जाता था। इसके बाद यहाँ पर हमें ये तीन पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला पॉइंट ये है कि वह जो लेडी थी, जो भालू की मालकिन थी, वह हर संडे की दोपहर अपनी बहन से मिलने जाया करती थी और जब वह अपनी बहन से मिलने जाती थी तो संडे की दोपहर को वह भालू को जंजीर से बाँध कर जाया करती थी। दूसरा पॉइंट ये है कि जब संडे की दोपहर वह जो लेडी थी, जो भालू की मालकिन थी, जब वह घने जंगल से गुजर रही थी, तब उसने देखा कि उसका जो भालू था वो उसका पीछा कर रहा था। तब उस लेडी को बहुत गुस्सा आया अपने भालू के ऊपर और उसने अपने छाते से, अपने अम्ब्रेला से उसकी नाक पर ज़ोर से मारा। लेकिन वह जो भालू था वो बहुत मिलनसार था, यानी कि वो भालू बहुत फ्रेंडली था। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि हर संडे की दोपहर को उस भालू की जो मालकिन थी वो अपनी मैरिड सिस्टर से मिलने जाया करती थी और उसकी जो मैरिड सिस्टर थी, उस उस लेडी की जो बहन थी, वो पहाड़ और झील के दूसरी तरफ़ रहा करती थी और वहाँ का जो रास्ता था वो लगभग एक घंटे का रास्ता था, वो भी घने जंगल के बीच में से।
और इसके बाद यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि उस भालू की जो मालकिन थी, वो भालू को अपने साथ जंगल में नहीं ले जाती थी, क्योंकि यह उस भालू के लिए सही नहीं था कि वह जंगल में इधर उधर घूमे। और क्योंकि उन्हें झील में नाव से भी जाना पड़ता था तो यह भी उस भालू के लिए सेफ़ नहीं था, क्योंकि एक बार ऐसा हुआ था कि तेज हवा का झोंका आया, जिसकी वजह से वह भालू डर गया था और उनकी जो बोट थी वो डूब गई थी और उन दोनों को तैर कर किनारे तक जाना पड़ा था। लेकिन अब वह भालू इस बात को समझ गया था कि संडे की दोपहर को उसकी मालकिन उसे क्यों जंजीर से बांधकर जाती थी। और जब भी उसकी मालकिन संडे की दोपहर को उसको जंजीर से बांधती थी, जब उसे अपनी बहन के घर जाना होता था तो वह बड़े प्यार से उसके सर पर थपथपाती थी और उससे ये प्रॉमिस करती थी, ये वादा करती थी कि अगर वह सही तरीके से बिहेव करेगा तो जब वह वापस आएगी तो उसे पुरस्कार के रूप में, गिफ्ट के रूप में एक सेब देगी। तो उसे इस बात का दुख तो होता था कि उसकी मालकिन उसे साथ नहीं लेकर जा रही, लेकिन एक अच्छे कुत्ते की तरह वह भी अपनी मालकिन की बात मान लेता था। यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि हर संडे की तरह इस संडे को भी उस लेडी ने उस भालू को जंजीर से बांधा और वह अपनी बहन के घर जाने के लिए निकल पड़ी। और जब वह जंगल में थी और लगभग आधा रास्ता उसने तय कर लिया था, तब उसे पीछे की तरफ़ से पेड़ों की टहनियों के चरकने की कुछ आवाज़ें सुनाई दी। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वह डर गई। यह देखकर कि उसका भालू बहुत तेज स्पीड से उसकी तरफ़ आ रहा था। ऐसा लगता है कि भालू तेज स्पीड से नहीं चल सकते, लेकिन भालू बहुत तेज गति से दौड़ सकते हैं, बहुत तेज गति से चल सकते हैं। और कुछ ही मिनटों में वह भालू अपनी मालकिन के पास आ गया और हाफते हुए उसके पैरों के पास आ गया। और यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि उस महिला को यह देखकर बहुत गुस्सा आया कि वह भालू जंगल में उसके पीछे पीछे आ गया था और वो लंच के लिए पहले ही लेट हो चुकी थी और अब इतना समय भी नहीं था कि वह भालू को वापस घर छोड़कर आती। और वह ये भी नहीं चाहती थी कि वह भालू को अपने साथ ले जाए और उसे इस बात का भी गुस्सा आ रहा था कि उस भालू ने उसकी आज्ञा को नहीं माना और शरारत की। यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि उस महिला ने बहुत गुस्से में उस भालू को वापस जाने के लिए कहा। वह भालू कुछ देर के लिए रुक गया और वह उस महिला को बड़े आराम ध्यान से देखने लगा, लेकिन वह भालू वापस नहीं जाना चाहता था। वह भालू उस महिला को सूंघता रहा।
और यहाँ पर हमें इस लाइन में ये भी बताया गया है कि भालू को डराने के लिए उस महिला ने अपना जो अम्ब्रेला था, अपना जो छाता था, उसे ऊपर की तरफ़ उठाया था। और जब उस महिला ने देखा कि उसका जो भालू है, उसने अपना नया कॉलर भी खो दिया है, जो ये पट्टा होता है, जो जानवरों के गले में डाला जाता है, उस महिला ने देखा कि मेरे भालू ने तो अपना नया पट्टा भी खो दिया है। तब उसे और ज़्यादा गुस्सा आया और उसने अपने अम्ब्रेला को, अपने छाते को उठाया और बहुत ज़ोर से उस छाते को उसकी नाक पर मारा, जिससे कि उसका छाता दो टुकड़ों में बट गया, यानी कि उसका अम्ब्रेला टूट गया। तब वह भालू रुक गया और वह अपना मुँह बार बार खोलने की कोशिश कर रहा था, कुछ ऐसे जैसे कि वो कुछ कहना चाहता हो। उसके बाद वो वापस मुड़ गया और वापस जाने लगा। लेकिन जब वो वापस जा रहा था, तब भी वो रुक रुक के वापस उस रेडी की तरफ़ मुड़ मुड़ के देख रहा था और उसके बाद वो काफ़ी दूर चला गया, नज़रों से ओझल हो गई। यानी कि एक टाइम ऐसा आया जब वो रेडी उस भालू से इतनी दूर चली गई कि फिर वो भालू उस रेडी को नहीं देख पा रहा था। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि जब वह महिला शाम के समय घर वापस आई तो उसने देखा कि वह जो भालू था, वो अपने घर के बाहर बिल्कुल आराम से बैठा हुआ था और काफ़ी दुखी लग रहा था। उस महिला ने उस भालू को बहुत गुस्से में डांटा और उसने उससे कहा कि वह दो दिन और उसे चैन में बाँध के रखेगी, जंजीर में बाँध के रखेगी। तब वह ओल्ड कुक, यानी कि बूढ़ा रसोईया, जो उस भालू से बहुत प्यार करता था, वो गुस्से में किचन से बाहर की तरफ़ दौड़ कर आया। और उस बूढ़े कुक ने, यानी कि उस बूढ़े रसोइये ने बाहर आकर, किचन से बाहर आकर अपनी मालकिन से कहा कि आप इसे क्यों डांट रही हैं? ये तो पूरा दिन बड़े प्यार से, बड़े आराम से अपनी जगह पर ही बैठा रहा और ये पूरा दिन इंतज़ार करता रहा कि आप कब वापस आएँगी। यानी कि यह भालू तो आपके वापस आने का इंतज़ार कर रहा था, इसने कुछ भी गलत नहीं किया। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जंगल में उस महिला को जो भालू मिला था, वो उसका पालतू भालू नहीं था, वो तो एक जंगली भालू था, क्योंकि इस महिला का जो पालतू भालू था, वो तो जंजीर में बंधा हुआ था, वह तो घर से बाहर गया ही नहीं था। तो उस महिला को जो भालू मिला था, वो एक जंगली भालू था, वो उसका अपना पालतू भालू नहीं था। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.